दोस्तों नमस्कार। यदि आयकर विभाग से किसी करदाता को कोई फरमान मिलता है, यानी कोई मैसेज मिलता है, तो नेचुरली किसी भी रूप में आप मानिए या नहीं मानिए, थोड़ी चिंता की लकीरें स्वाभाविक रूप से करदाता के लिए बन जाती हैं। और पिछले कुछ समय से निश्चित रूप से Income Tax Department का कम्युनिकेशन करदाताओं के साथ बहुत बढ़ गया है। जैसे पहले आपको रिलेवेंट असेसमेंट ईयर के लिए रिटर्न भरने के मैसेज भेजे जाते हैं, फिर बहुत सी बार ये भी देखा गया कि जिन लोगों ने रिटर्न भर दी उन तक को दोबारा मैसेज कर दिए Income Tax Department ने कि साहब अपनी रिटर्न भरने की लास्ट डेट आपकी इकतीस जुलाई है, यदि नहीं भरी हो तो रिटर्न भरे। तो असेसी हमारे जैसे किसी सीए से पूछने लगा, भाटिया जी मेरी रिटर्न तो भर दी ना आपने? मैंने कहा हाँ हाँ साहब आपकी रिटर्न भर दी। उसके बाद में एक अगला इंपॉर्टेंट मैसेज जो इन दिनों आने लगा है वो है E verification scheme से रिलेटेड मैसेज। इसने भी बहुत से लोगों की नींद हराम की है और विशेष रूप से इस कॉन्टेक्स्ट में कि Income Tax Department एक गियर शिफ्ट करके, भारत सरकार एक गियर शिफ्ट करके आज की डेट में कहती है कि अनूप जी हम आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। अब आप संभालिए कि इस इंफॉर्मेशन से आपका क्या लेना देना है, आपकी रिटर्न में ये इंफॉर्मेशन बताई गई या नहीं बताई गई। अब नेचुरली एक सामान्य करदाता को आयकर संबंधी टेक्निकलिटी इतनी पता नहीं होती, तो वो निश्चित रूप से इस प्रकार के मैसेजेस से व्यथित हो जाता है कि साहब इस मैसेज को कैसे हैंडल करना है। पर चाहे आप खुश हो या नाराज हो, आयकर विभाग से आपको मैसेज यदि आ रहा है तो उसको हैंडल तो करना हो। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में रिसेंटली जो मैंने नोट किया कि Income Tax Department ने E verification scheme संबंधी जो मैसेज भेजे हैं उनको आपको कैसे हैंडल करना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लेकर के आपके समक्ष हाजिर हूं। दोस्तों ये रीसेंट मैसेज किस प्रकार की लैंग्वेज के साथ करदाताओं को भेजे जा रहे हैं वो पढ़ना बहुत जरूरी है ताकि हमें आइडिया मिले कि ओके सर ये लैंग्वेज कैसे हैंडल करनी है। यहाँ आपको अटेंशन, आपका नाम यानी आपका PAN, Income Tax Department has identified certain information say for financial year 22-23। इन दिनों जो मैसेज आ रहे हैं वो वित्त वर्ष 22-23 असेसमेंट ईयर 23-24 संबंधी आ रहे हैं, यानी करंट फाइनेंशियल ईयर से संबंधित नहीं है ये, इससे पिछला फाइनेंशियल ईयर जिसके लिए या तो रिटर्न भर दी है या जिन्होंने रिटर्न नहीं भरी उनको भी मैसेज आ रहे हैं, which are available on AIS। तो सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपको जाननी है कि ये डेटा दिखेगा कहाँ, AIS पर, annual information statement. It has been observe that either the return of income has not been filed. तो ये एक कॉमन बात है, ये मैसेज और थोड़ा सा क्लैरिटी के साथ लिखना चाहिए था, जिसने रिटर्न भर दी उसको ये मैसेज मेरे हिसाब से इस एक्सटेंट तक गलत है। और if the return of income has been filed, तो जिन्होंने रिटर्न भर दी उनको भी ये मैसेज है। For the relevant financial year, same is not in line with the information value available with the income tax department. यानी भारत सरकार कह रही है, Income Tax Department कह रहा है, जो इंफॉर्मेशन हमारे पास आपकी है, आपने या तो रिटर्न नहीं भरी या रिटर्न भरी और उसके ये जो इंफॉर्मेशन है वो संगत नहीं है, आपने रिलेवेंट इनकम को या ट्रांजेक्शन को वहाँ रिपोर्ट नहीं किया। To view the information mismatch and to submit your response, you are required to log in at e-filing portal so and so, select compliance portal. आपको अपना Incometax लॉग इन करना है, कंप्लायंस पोर्टल में जाना है, पेंडिंग एक्शन टैब में जाना है और कंप्लायंस पोर्टल में जाकर के आपको अपना रिस्पॉन्स दाखिल करना है। तो ये मैसेज किस प्रकार से आ रहा है, कैसा दिखता है, वो बात आपके समक्ष आ रखी। अब क्योंकि ऑल इंडिया बेसिस पर ऐसे मैसेजेस मेरे हिसाब से लाखों की संख्या में हो सकता है चले गए हों, आप संख्या पर ना जाइए, आप इसे व्यक्तिगत रूप से अपने से कनेक्ट करिए। अब बहुत से करदाता यहाँ पर परेशान हो गए, पेशोपेश में आ गए कि साहब इसको क्या करना क्या है। तो रिसेंटली CBDT यानी जो कि टॉप मैनेजमेंट बॉडी है Income Tax Department के लिए भारतवर्ष में, उन्होंने एक 26 फरवरी 2024 को दोस्तों प्रेस रिलीज जारी करी जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और उन्होंने बोला implementation of e verification scheme 2021। ये स्कीम यहाँ से आई थी इसलिए 2021 लिखा गया है, पर रिसेंट नोटिस वित्त वर्ष 22-23 के। Income Tax Department has identified certain mismatches between the information received from third parties on interest and dividend income and the income tax return filed by the taxpayer. यानी ये जो प्रेस रिलीज है वो स्पेसिफिकली इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम से संबंधित है। In many cases taxpayers have not been filed, have not even filed ITR. यानी सरकार कह रही है कि हमने तो ये भी ऑब्जर्व किया बहुत से लोगों ने इंटरेस्ट डिविडेंड इनकम के बावजूद रिटर्न नहीं फाइल किया। In order to reconcile the mismatch, an on-screen functionality has been made available in the compliance portal of the e-filing website for taxpayer to provide their response. यानी भारत सरकार इस प्रेस रिलीज से भी कह रही है कि आपको रिस्पॉन्स फाइल करना है। At present, the information mismatches relating to financial year 21-22 and 22-23 have been displayed on compliance portal. पिछले दो साल से ये डेटा अवेलेबल हो रहा है। The taxpayers are also being made aware of the mismatch through SMS and emails. तो sms और ईमेल के थ्रू ये इंफॉर्मेशन आपको भेजी जा रही है, ऐसा प्रेस रिलीज यहाँ पर कह रही है।
अब इस प्रेस रिलीज पर जो 26 फरवरी की है, मैं चर्चा अपनी कंटिन्यू कर रहा हूं। आगे इसमें लिखा है, those tax payers who have already registered on e-filing website can navigate to the compliance portal directly after logging into their account. Details of mismatches identified will be available under the e-verification tab. ठीक है, यहां जाकर आपको देखना है मिसमैच क्या है। Taxpayers who are not registered on the e-filing website have to register themselves on the e-filing website to view the mismatch. तो पहले आपको रजिस्टर करना है, फिर आपको मिसमैच के लिए जाना है। For registration, register button on e-filing website can be checked. After successful registration, e-filing account can be logged into and the compliance portal can be navigated to view the mismatches. आगे देखिए, the on-screen functionality is self-contained and will allow the taxpayer to reconcile the mismatch on the portal itself by furnishing their response. बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आपसे ही रिस्पॉन्स वहां पर मांगा जा रहा है। No document is required to be furnished. आपको कोई वहां पर दस्तावेज नहीं संलग्न करना है, हाँ या ना करनी है ऐसी बात मानिए। This is proactive step taken by the department to reach out to the taxpayers and provide them an opportunity to respond to the communication in a structured manner. It is clarified that said communication is not a notice. बड़ा क्लियर Income Tax Department यहाँ कह रहा है कि जो कम्युनिकेशन हम आपके साथ कह रहे हैं, कर रहे हैं, ये Incometaxnotice नहीं है, क्योंकि Incometaxnotice के अपने लीगल वैलिड कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। ये Income Tax Department या E verificationscheme में जो आपके साथ कम्युनिकेशन कर रहा है वो किसी प्रकार का Incometaxnotice नहीं माना जाना चाहिए, ये महत्वपूर्ण है। दोस्तों, क्योंकि प्रेस रिलीज के शुरू में कहा गया कि ये इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम से रिलेटेड मैटर्स में ज्यादा आ रहा है मैसेज, तो in case tax payer has disclose the interest income in the ITR under the line others in the schedule OS, he or she need not to respond to the mismatch pertaining to the interest income. तो जब आपने इंटरेस्ट को ऑलरेडी रिपोर्ट कर दिया तो आपको रिस्पॉन्ड करने की जरूरत नहीं है, ये Income Tax Department कह रहा है। ये एक इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर ये परेशान हो गए कि अरे अनूप जी, मैंने तो interest income dividend income already report कर दी, तो फिर मेरे को मैसेज क्यों आ रहा है। फिर भी Income Tax Department वहां पर आपको ecampaign के अंदर एक मैसेज दे रहा है कि आप अपना फीडबैक दीजिए। तो मुझे लगता है फीडबैक देने में कतई कोई परेशानी नहीं है जो हर करदाता दे सकता है। The taxpayer who are unable to explain the mismatch may consider option of furnishing an updated income tax return if eligible to make good any under reporting of income. इस पर अभी मैं आगे और चर्चा करूंगा कि ये, अ, अपडेटेड रिटर्न का कॉन्सेप्ट क्या है और इसको आप कैसे बेनिफिट यहां ले सकते हैं।
उदाहरण के रूप में आपके समक्ष ये रखता हूँ कि मान लीजिए मैं कंप्लायंस पोर्टल तक पहुँच गया थ्रू Incometax लॉगिन और वहाँ पर मैंने अपने ट्रांजैक्शन देखे। सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैंने अपनी पिछली कुछ वीडियोस में भी ecampaign पर जो बनाई है, ये चर्चा की है कि ये साइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ई करके जो आ रहा है एक लोगो के रूप में, आपको इस पर क्लिक करना है। अब ये टीडीएस से रिलेटेड आपको इंफॉर्मेशन हो सकती है, है ना, और 194 ए की टीडीएस, यहाँ पर डिविडेंड की भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, किस पेयर से आपको ये इंफॉर्मेशन आ रही है, भारत सरकार के पास कितनी अमाउंट है, ये सब चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो जब आपने इस साइन पर क्लिक किया तो आपको नीचे डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी कि ओके, इस इंफॉर्मेशन में सपोज असेसी को इतना अमाउंट इंटरेस्ट का पे हुआ, टीडीएस इतना कट गया, ठीक है, और डिपार्टमेंट आपसे फीडबैक एक्सपेक्ट कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब जैसे ही आप एक्सपेक्टेड पर क्लिक करेंगे फिर आपको फीडबैक देने का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। फीडबैक क्या देना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यही कंफ्यूज कर रहा है करदाताओं को कि क्या फीडबैक दूँ। मान लीजिए for an example interest income 5 lakh रुपए की दिखाई और मैंने ऑलरेडी रिटर्न में ऑफर भी कर दिया। अब मुझे यहाँ पर भी फीडबैक देना है, इंफॉर्मेशन इज करेक्ट, बिल्कुल सही है सर, इंफॉर्मेशन करेक्ट है, मुझे मानना पड़ेगा। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इनकम इज नॉट टैक्सेबल, ये मैं कब सेलेक्ट करता हूँ। यदि सामने वाला टीडीएस काट रहा है और फिर भी मैं कह रहा हूँ कि इनकम टैक्सेबल नहीं है, तो मुझे यहाँ पर ध्यान से अपना ऑप्शन लेना पड़ेगा कि income is not taxable. Information is not fully correct, हो सकता है सामने वाले ने टीडीएस ज्यादा अमाउंट पे काट दिया हो जबकि मेरी इनकम कम बनती हो और मैंने उसको कह रखा है कि भैया अपनी टीडीएस रिटर्न सही करिए, तो then I will say information is not fully correct. Information relates to other PAN और ईयर। कई बार जॉइंट डिपॉजिट्स के केस में सपोज हस्बैंड वाइफ की डिपॉजिट थी, वाइफ के नाम पे टीडीएस कट गया, हस्बैंड ने ऑलरेडी अपनी आईटीआर में रिलेवेंट इनकम रिपोर्ट कर दी एक, या इंटरेस्ट पर मेरा टीडीएस कटा से वित्त वर्ष 22-23 में और मैंने ऑलरेडी उस पर टैक्स दे चुका है वित्त वर्ष 21-22 में, तो फिर मेरे को चेंज यहाँ information relates to other PAN और ईयर क्लिक करना है। इंफॉर्मेशन इज डुप्लीकेट और इंक्लूडेड इन अदर इंफॉर्मेशन। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि इंफॉर्मेशन मल्टीपल सोर्सेज से आती है, जैसे रियल एस्टेट परचेज संबंधी सूचना, तो हमारे को एक पर तो फीडबैक एक्सेप्ट का करना है और दूसरी सेम इंफॉर्मेशन पर फीडबैक देना, इंफॉर्मेशन इज डुप्लीकेट। और यदि आपको लगता है कि साहब ये तो इंटरेस्ट मेरा है ही नहीं, किसी ने गलत मेरे नाम पर टीडीएस काट दिया, या ये शेयर्स मेरे है ही नहीं और फिर भी मेरे नाम पर टीडीएस कट गया, तो आपको इंफॉर्मेशन इज डिनाइड भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा।
बात करता हूं दोस्तों कि रेमेडीज अवेलेबल क्या है, कि फीडबैक तो हमें देना है और जो फीडबैक्स मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किए उसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। उन्हीं में से एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, कोई डॉक्यूमेंट नहीं अटैच करना, सरकार ऑलरेडी कह रही है, कोई कहीं कोई और तरीके का आर्ग्यूमेंट नहीं है। अब जब आपने प्रॉपरली अपनी इनकम को जो यहाँ पर आपको ecampaign में दिख रही है ऑलरेडी आईटीआर में रिपोर्ट कर दिया, तो मेरी ओपिनियन में केवल फीडबैक देने के अलावा कोई और एक्शन रिक्वायर्ड नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि अरे ये इनकम तो मेरे से रिटर्न में रिपोर्ट करने से ही छूट गई, तो क्योंकि मैं बात कर रहा हूं वित्त वर्ष 22-23 के लिए, जिसकी बीलेटेड रिटर्न भरने की समय सीमा भी 31 दिसंबर 2023 को समाप्त हो गई दोस्तों, तो आपके पास आईटीआर यू भरने के अलावा कोई चारा नहीं है, क्योंकि आपकी एक्स्ट्रा इनकम है जो आपने रिटर्न में नहीं बताया। आईटीआर यू दोस्तों अपने साथ में टैक्स लायबिलिटी के अलावा टैक्स प्लस इंटरेस्ट का 25% एक्स्ट्रा पे करने की लायबिलिटी लेकर के आती है, वो भी तब जब आप up to 1 year from the end of relevant assessment year return भरते हैं, और उसके बाद up to 2 year from the end of relevant assessment year के केस में 50% एक्स्ट्रा अमाउंट देना है टैक्स प्लस इंटरेस्ट का। तो मेरी ओपिनियन में क्योंकि रिवाइज रिटर्न हो नहीं सकती और सरकार खुद भी कह रही है कि आपको आईटीआर यू भरनी है, तो आईटीआर यू भरने का ये फायदा मानिए कि अंडर सेक्शन 270 ए जो आप पर प्रोबेबल एक पेनल्टी के चांसेस हैं, जो 50% ऑफ टैक्स या 200% ऑफ टैक्स मिस रिपोर्टिंग के केस में हो सकती है, उससे आप बच जाएंगे। तो this is something which is और which will work as a carrot system for you to prompt you कि आईटीआर यू भर लें। और आईटीआर यू दोनों व्यक्ति भर सकते हैं, जिन्होंने रिटर्न भर दी वो भी और जिन्होंने रिटर्न नहीं भरी वो भी। इस प्रकार आप इस सॉल्यूशन का बेनिफिट उठा सकते हैं। और यही सेल्फ कंप्लायंस भारत सरकार चाह रही है कि हम कितने लोगों का असेसमेंट खोलेंगे, इतना हमारे पास में भी स्टाफ नहीं है। तो आईटीआर यू के थ्रू आपको प्रवृत्त किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है कि आप सेल्फ कंप्लायंस की ओर बढ़े। The end, my dear friends, I must say that yes, Income Tax Department करदाताओं की ओर बहुत सारी इंफॉर्मेशन थ्रो कर रहा है। सामान्य करदाता इस लेवल ऑफ एक्टिविटी को हैंडल करने में इतनी इजीली सक्षम नहीं। तो मैं ये जरूर कहूंगा कि आप अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट, अपने टैक्स कंसल्टेंट के थ्रू इन मैटर्स को अटेंड करें तो अच्छा रहेगा। हालांकि बहुत से ऐसे भी मैंने करदाता देखे हैं जो बहुत सतर्क है और वो बड़ी डिटेल्ड वर्किंग इवन अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट या टैक्स कंसल्टेंट से भी अच्छी करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप स्वयं फीडबैक नहीं दे सकते, but in case of confusion I suggest please consult with your consultant and then give your feedback, that would be in the interest of yours. So I hope ये वीडियो जो मैंने बनाई ये आपको इस विषय पर गाइड करने में सक्षम रहेगी। Thank you very much for being with me. Wishing you all the best. जय हिंद।